हल्दी का हमारे जीवन में अपना एक अलग ही महत्व है। हल्दी, आज इस वीडियो में आपको हल्दी के आसान ज्योतिष उपाय बताएंगे। हल्दी का क्या महत्व है इसके बारे में हमें बताने की आवश्यकता भी नहीं, क्योंकि हल्दी के विषय में आप सभी लोग जानते हैं, जो हमारे किचन में, हमारे रसोई घर में बड़ी आसानी से हमें प्राप्त हो जाती है। हल्दी यदि सब्जी में डाली जाती है तो स्वाद के रूप में हम ग्रहण करते हैं। किसी भी पदार्थ को बनाने में यदि सब्जी में हल्दी नहीं है तो फिर स्वाद बेस्वाद हो जाता है। इसी प्रकार से हल्दी का अपना एक अलग महत्व है। शादी विवाह में शरीर में हल्दी चढ़ाने का रिवाज है, हल्दी लगाने का रिवाज है और हल्दी के बिना विवाह जो संबंध है, विवाह उत्सव है, वो पूर्ण नहीं होता। हल्दी का एक अपना अलग ही महत्व है। आज ज्योतिष आधार पर आपको बताएंगे कि हल्दी के आसान उपाय कौन-कौन से हैं, कैसे करने हैं आपको, और अपने जीवन की दिशा और दशा को आप कैसे बदल सकते हैं, कैसे अपनी किस्मत को हल्दी के माध्यम से चमका सकते हैं, और वो भी बड़े आसान तरीके से, बहुत ही सरल उपाय। तो यदि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सबसे पहले तो निवेदन है, विनती है, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हमारी वीडियो का लाभ प्राप्त हो। साथियों, हल्दी का अपना एक अलग महत्व है। क्या महत्व है? सबसे पहला उपाय जो बताने जा रहे हैं उसे ध्यान से सुनें। यदि जीवन में बार-बार बाधाएं आ रही हैं और कोई भी काम करने को जाते हैं वो होता नहीं या बनता नहीं, ऐसे में हल्दी का आसान उपाय है, तीन चुटकी हल्दी नहाने के पानी में डालकर स्नान करना शुरू कर दें, विघ्न बाधाएं अपने आप दूर होना शुरू हो जाती हैं। गुरुवार के दिन से शुरू करें और इसको कम से कम 45 दिन तक करें, परिणाम आपके सामने खुद होगा। पहले दिन से परिणाम देना शुरू करता है हल्दी यदि आप जल में, नहाने के जल में डालकर स्नान करते हैं। इसी प्रकार से स्नान करने के बाद हल्दी को एक तांबे के लोटे में लें जल, और उसमें तीन चुटकी हल्दी डाल के सूर्य भगवान को अर्घ्य दें। इससे अगर आपकी शासन सत्ता, नौकरी, व्यवसाय और साथ ही साथ मान सम्मान पर कहीं बन आई है, कहीं आपका पैसा अटका हुआ है, धन कोई ले करके आपका वापस नहीं कर रहा है, तो ये छोटे से आसान सरल उपाय से, हल्दी के उपाय से आपका वो मान सम्मान प्राप्त होगा, नौकरी व्यवसाय में जो अड़चन है वो दूर होगी और साथ ही साथ अटका हुआ पैसा, किसी के पास फंसा हुआ पैसा भी हल्दी के इस आसान उपाय से वापस प्राप्त होता है। हल्दी का एक और आसान उपाय है जिसको करने से बहुत बड़ा लाभ आपको प्राप्त होता है। यदि हल्दी को आप, हल्दी की गांठ आती है, हल्दी की गांठ को आप अपने उजवे, उजवे का मतलब दाहिने हाथ की बाजू में बांध लेते हैं तो निश्चित मानकर चलो इससे आपका गुरु प्रबल होता है। यहाँ तक कि ऐसा करने से आपको पुखराज जैसे महंगे रत्न को भी धारण करने की आवश्यकता नहीं और बे बहुत ही ज़बरदस्त लाभ देता है। यदि आप हल्दी की एक छोटी सी गांठ को अपनी बाजू पे बांध लेते हैं तो सभी प्रकार से विघ्न बाधाएं दूर होती हैं, आर्थिक समस्याएं दूर होती हैं और जीवन में सफलता प्राप्त करते हैं। मात्र बाजू में अपने बाहों में हल्दी की एक गांठ बांधने से। लेकिन ध्यान रखें, हल्दी की गांठ काले धागे में नहीं बांधनी है, पीले धागे में बांधनी है और गुरुवार के दिन बांधनी है। गुरुवार को प्रातः काल जिस समय सूर्योदय होता है उस समय से लेकर एक घंटे के भीतर आपको स्नान ध्यान करके, देव पूजन करके आपको हल्दी बांध लेनी है। कोई विशेष पूजा करने की आवश्यकता भी आपको नहीं, क्योंकि ये सब स्वयंभू है, नैसर्गिक चीज़ें हैं जिनको आप बांधकर अपनी किस्मत को चमका सकते हैं, लाभ प्राप्त कर सकते हैं। हल्दी का तो बहुत बड़ा महत्व है। यदि किसी को चोट लग जाए या घाव हो जाए, उसमें हल्दी लगाने से कहीं कुछ शरीर में दुख रहा हो, हल्दी बांधने से भी बहुत बड़ा लाभ प्राप्त होता है। स्वास्थ्यवर्धक है हल्दी और बहुत जादू टोना, लोगों की दृष्टि इससे भी बचाव करती है। हल्दी का अपना अलग महत्व है, इसीलिए शादी विवाह समारोह में भी हल्दी दुल्हन को लगाना, दूल्हे को लगाना इसीलिए लगाया जाता है कि इससे निखार आए, खूबसूरती बढ़े, सुंदरता बढ़े। ये तो है है, लेकिन जो ऊपरी बाधाएं हैं, विघ्न हैं, उनको भी आपके पास फटकने ना दे। वीडियो पसंद आई हो तो शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। ईश्वर आपको हमेशा सुखी रखे, संपन्न रखे और स्वस्थ रखे।